प्रॉब्लम क्या है प्रॉब्लम यह है चार्म जन्म आधारित मित्वाव पर आधारित एक धर्म है जिसमें की पवित्र और अपविता है वो पोईत्रिता अभी अभी नहा का मिकले वे सुठीजिक परपारी है नरिन्नमोदीन शुचुप उस दिन नहा हो कर जाएंगे ऐसी क वे अपने को ब्रामनों से तुजवाते हैं और अपने ही हाथ को दोनों लोकों का नाश करते हैं यह क्या है जे बर्नाधम देली कुमारा पपच किरात बोल कलवार पनारी मुई ग्रह संपतिनासी मूड मूडाई ओही सन्यासी मंदिर का लोकारपन नरेंद्र मोधी करेंगे दूसरी बात नरेंद्र मोधी को छुएंगे तीसरी बात क्या ऐसे मौके पर संग्राचाच का ताली बजाना बचित होगा इन चर्चाओं के बीच एक बयान मुझे लगा कि महत्त महकुन है और इस पर बात मनी चाहिए तो कि इसका जोसर है कि राजनीत तो पांस साल के लिए होती है लेकिन कुछ चीज़ां ऐसी होती जिसका समाज पर गहरा असर होता है तो मुझे लगता है नमस्कार देश में इस समय हर तरफ राम मंदिर अंदुलन की चर्चा है उससे जोड़े भी राजनीत उससे जोड़े वे अंदुलन कौन किसको बला रहा है नहीं बला रहा है कौन आएगा कौन नहीं आएगा कौन रूट गया किसको मनाय जा रहा है किसको नहीं मनाय जा रहा है समाज पर गहरे असर के रूप में देखा जाना चाहिए पूरी के संकराचाज निश्चलामन सरश्वती ने राम मंदिर आंदुरन के बीच एक विवादास पर बयान दिया सबसे पहले उनका बयान सुन लेते हैं अब देखिये मेरे पास जहां तक मर्ठतों में बहुतिनों से नहीं गया हूँ मुझे सूचता है कि शंकराचाज पुरी एक विव्यक्ति के साथ आना चाहे ना सकते अगर लिका होता कि सो विव्यक्ति के साथ आने तो भी मिन जा रहा हूँ संकराचाज किस बयान को अगर आपने गौर से सुना है तो इसके तीन हिस्से हैं ऐसे तो संकराचाज एक नाराज पुफा की तलह लग रहे हैं जो शाधी वरात बगरह में नाराज हो जाते हैं कि ये रसुल्ला हमको नहीं मिला और ऐसे नहीं बुलाया जिज़त नहीं मिली वगर वगर लेकिन यहाँ पर जो बात वो कह रहे हैं उसके हिंदु धर्म के लिए बहुत घरे मायने हैं उनके संटेंस के तीन हिस्से हैं पहला हिस्सा कि मंदिर का लोकारपन नरेंद्र मोधी करेंगे दूसरी बात नरेंद्र मोधी मुर्ती को चुएंगे तीसरी बात क्या ऐसे मौके पर संकराचाज का ताली बजाना उचित होगा इन तीन बातों के संदर में आप अगर देखें तो ये हिंदु धर्म में लंबे समय से चली आ रही बहस के हिस्से के तौर पर आप इसको देख सकते हैं जहां पर हिंदु धर्म का एक हिस्सा लगातार प्रगतिशील हने की कोशिश कर रहा है जो समस्याएं है उसको निवटने की कोशिश कर रहा है दूसरा हिस्सा ग्रंतों में घुस रहा है पुरातन की तरफ जा रहा है पीछे मुड कर देख रहा है और समाधान वो ढूंड र आए वैसी जगह पर जहां से समस्याइं आए दरसल संकराचार ये कह रहे हैं कि क्योंकि मंदिर का लोकारपन नरिंद मोदी करेंगे वो मुर्ती को चुएंगे ऐसे मौके पर संकराचार ताली नहीं बजाएंगे यानि संकराचार इस बात का सागत नहीं करेंगे कि राम मंदि का लोकारपन मोधी के हाथ सो हो रहा है और वो मुर्टी को छू रहे है दरसल ये हिंदु धर्म की जो सबसे बड़ी समस्या है सबसे पुरानी समस्या है उसकी और संकराचार दरसल एक तरह से उसको वो सामने सतह पर ला दे रहे हैं प्रॉब्लेम क्या है प्रॉब्लेम यह है कि हिंदु धर्म जन्म आधारित भेठाव पर आधारित एक धर्म है जिसमें कि पवित्र और अपवित्र प्योरिटी और प्रोफेन इन दोनों का असपश्पी भाजन है और इसके आधार पर तय होता है कि कौन से जात्ति पवित्र ह नहीं है कि सरीर से पुईत्र नहां लिया तो पुईत्र नहीं नहीं इतना सिंपल नहीं है वो मोरल पुईत्रता उसके जन्नजात मिली हुई पुईत्रता यह सारी पुईत्रता है उसमें जुड़ी हुई है यह स्पिरिच्वल पुईत्रता आज्धात्मिक तौर पर कौन नहीं है उसकी सब उसको स्टरज ही जर्व कर्मों के कर्मों से ऊसल की हूई जो गुपारो आप दिन पर पर भार रहे हैं अरेनि नहाद हो कर जाएंगे ऐसी कोई समस्या तो है नहीं वो बिल्कुल साफ सुत्रे अच्छी ड्रेस में जाएंगे लेकिन वो मुर्ति को चुह देंगे इससे संकरा चार्श को तिकत है यह समस्या इस समस्या से इंदु धर्म बहुत लंबे समय मैं से लड़ रहा है एक लंबी परंपरा है दुद्र के अंदर से और हंदु धर्म के वाहर से लगातार समस्या से को चिन्यद करके इसंद्निपने कोशिश सो जिए इसमें बहर से कई सारी मुद्धा को लेकिन को निर्णाय प्रूप से पूरे तौर संकराचार्ज और तुलसिदास दरसल एक जगह पर खड़े हैं तुलसिदास जिसको लेकर इतना सारा कुछ इतने विवाद हैं इतनी चर्चाएं हैं और यह बहुत अच्छा है कि अयुद्या का जो एरपोर्ट है उसका नाम तुलसिदास के नाम पर नहीं रखा गया है और आदी कवी महरशिवालमी की के नाम पर रखा गया है बहुत सोचा समझावा कदम है क्योंकि तुलसिदास एक भाजनकारी वर्टित्प हैं वह हिंदू धर्म के पत्वरस्टक हैं हैं और खास करके आप देखेंगे आरिसमाज के टेक्स्ट में इसकी काफी आलोचना है ये हिंदू धर्म के प्रतवरस्टक तुलसिदास प्रथा consistent चिताब ही है जिसका मैं जिकर कर रहा अब उन्होंने देखी तुलसी दास संकराचार ये एक जगा पर कैसे खड़े होते हैं, मैं आपको रामचरित मानस के उत्तरकांड की दो चौपाई सुनाता हूं, दोनों चौपाई कीता प्रेस गुरकपूर से, ये मोल टेक्ट से ली गई है, इसमें एक प्रिशब्दी तो आप निकालकर देखे, अब मैं वो दो चौपाई पढ़ रहा हूं, पहली चौपाई उत्तरकांड, जे बरनाधम तेली कुमारा, स्वपच किरात कोल कलवारा, पनारी मुई, ग्रिह संपतिनासी, मूड मूडाई, होही सन्यासी, अर्थात, अनुवाद्वी गिता प्रे इस्तरी के मरने पर, अथवा घर की संपतिनस्ट होने पर, सिर मुडा कर संञ्यासी होया थी, कितनी नफरत है, जे बरनाधम तेली कुमारा, स्वपच किरात, कोल कलवार, तेली कुमार, चांडाल, घील, कोल और कलवार, आधि जो नीच वर्ण के हैं, जो वर्ण में नीच है मतलब आदमी, एक ही जगह से सब लोग निकले हैं, एक ही जगह, एक ही मा के सरीर से निकलेवे लोग हैं, तमाम अपने अपने माताओं से अलग-अलग, जैसे अगर जैसे कभीर सहाब पूछते भी हैं, वह अलग रास्ते से क्यों नहीं आए, अगर तुम उचे हो, या अब इसका गुरपूर का नुवाद देखिए, गीता प्रिस गुरपूर का, अब ये जो तेली, कुमार, चांडाल, धील, कोल और कलवार हैं, वह अपने को ब्रामनों से पुझवाते हैं, और अपने ही हाथों दोनों लोगों का नाश करते हैं, अब ये क्या है, ये किस तर कर रहे हैं, ये खुद ही इतना कुछ, इतना विभाजन तो हिंदु धर्म के संत कहे जाने वाले तो उसी दास पैदा कर रहे हैं, अगला चोपाई सुनिया, और मतलब भरा पड़ा है, सुद्र करही जब ब्रत तप नाना, बैठी बरासन कहां ही पुराना, मतलब शुद्र इस समय जब प्रत तप कर रहे हैं, बैठी बरासन, बड़े आसन पर बैठ कर कहां ही पुराना, पुरान का पाठ कर रहे हैं, दिक्कत है क्या, पुरान का पाठ कर रहे हैं, बड़े आसन पर बैठे हुए हैं, वो ब्राह्मनों से अगर ज़्यादा पढ़ा लिखा है, ज़् मतलब ऐसे ही तो समाज होना चाहिए लेकिन तुलसी दास के विचारधारा जो है वो क्योंकिस में समस्या है रूसी विचारधारा को करते हुए संकराचार्ज इस बात को कह रहे हैं कि नरिंद मोदी मुर्टी पचू देंगे और हम ताली बजाने नहीं जाएंगे बहुत ही अजीब बात है और एक समस्या और है हिंदु धर्म का जिन लोगन अध्यन क्या है वो जानते हैं कि हिंदु धर्म में मुक्ष रुप से तीन मुक्ष धाराएं या परंपराएं जैक अध्यव परंपरा के हैं जो जीव और ब्रह्म को एक मानते हैं अहम रगमास में बोलते हैं या एको ब्रह्मद्यूतियो नास्ति बोलते हैं अगर ये परंपरा है तो वहां तो बहुदेवाद नहीं है वहां तो कोई राम और खिष नहीं है तो आपको इस बात क्यों हुई है कि राम मंदिर में जाकर कौन मूर्थी का लोकारपन करेगा कौन छुदेगा आप तो ब्रअम और जीव को पार्म है अप तो राम मंदिर में जाएंगे भी नहीं कभी किसी दीक्ष titre tech में मंदिर तो आप इस विवाद में क्यों पूल रहे हैं संक्राचार्च के विवाद उनके भार्षन की मिजल लगता है इस वक्त विकी निंदा होनी चाहिए और हिंदुधर्म को सुधार के रास्ते पे चलना चाहिए और उनको बावा साहब डॉक्टर भीम रावमवेटकर का सभी इसमें उन्होंने कहा है एक प्रिस्क्रिप्शन उनका जो है वह भी यह भी है कि पुजारी सिस्टम को आप रिफॉर्म कीजिए और सभी जात्यों को लोग की पुजारी बनाईए इसको बंसानुगत मत रखिया और इसमें आप जो परिच्छा देकर पुजारी बने उसके पास चार्टर या सनद वह जिसके पास सनद न हो पुजारी का काम न करें और भारत सरकार ही नहीं अब तमाम राज्य सरकारें भी इस दिशा में पढ़ रही हैं यहां पर तमाम वर्णों के लोग पुजारी बन रहे हैं अरुध्या के राम मंदिर में भी दो स्रुडुल का पस्ता परिवर्तन हार डियां का नियां में हर धर्मने परिवर्तन होता है परिवर्तन कर नू जो करतार ना memorized वह फाउस्द करता हुआ है